हम सिव विवाह की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं। माता सती संगक्र सम्हूं जब व्याहर चाते हैं। हम कथा सुनाते है। तुम हो ना धूके मा तेरे जे हो भूले ना। पूर्व काल में रजन लगे जब ब्रम्हाजी श्रिष्टी उनकी भोह से प्रकट होई ठीक सुन्दर यूती प्रम्हाजी ने दिया उसको संध्या देवीना प्रम्हाजी को किया उसने हाथ जोड प्रणा फिर इक उवक प्रकट हुआ है लिए पुष्प के बाद प्रम्हाजी ने दे दिया उसको काम देव फिरना हाथ जोड बोलाई वक है पिता सिरी बत लाए क्या सेवा है मेरे लायक आप मुझे समझाए प्रम्हाजी फिर काम देव को ये बत लाते है पावन कथा सुनाते है माता सती संग स्यों संभो जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना तीजे हो बोले ना तुम हो ना तो के ना तीजे हो बोले ना बोले काम देव से घंभा काम ऐसा कर दो सभी प्राडियों में तुम जाकर प्रेम काम भर दो ब्रम्हाजी के पास थे बैठे जितने रिसी मुनी औज बाड में काम देव के सत्ती है भर दी काम देव माने जो ब्रम्हा ने वचन कहे अपने बाड वहां बैठे हुए रिसियों पर चला दिये ब्रम्हा संग फिर सारे रिसिगण हुए है कामा तुल नजर परी संध्या देवी पर देख गई बोडे सभिरिसिगण और ब्रम्हा मुझसे क्या चाहते है पावन कथा सुनाते है माता सति संग स्यू संभू जब व्याहर चाहते है हम कथा सुनाते है तुम हो ना तो के ना दिल जय हो भूले ना तुम हो ना तो के ना दिल जय हो भूले ना उनकी कौम द्रिष्टी संधा सहन कर पाई पिता समान वो मान रहे थी लाज बड़ी आई मुनिवसिट की आग्या लेकर वो वन में आई भूले जी को किया पसन और देने लगी दुहाई भूले जी क्या दोस है मेरा इतना जरा बताओ मुक्ती का भी कोई रास्ता आप मुझे समझाओ कहने लग भूले प्रम्हा ने अच्छा नहीं किया उचित समय आने पर उनको कर्म कि मिले सजाओ एक उपाए वो संध्या को फिर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सुसंभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना तिर जे हो भूले ना तुम हो ना तु के ना तिर जे हो भूले ना में द्यार इस इस पर बत नीचे यक्य रहे हैं कर हवन कुंड की बनो आहोती तुम तो वहां जा कर मुख्ष प्राप्ती को संध्या तुम फिर तो पाओगी में द्यार इसी की पुत्री बन कर फिर तुम आओगी जाकि हिमाले पर पत पर फिर तप करना तुम घो तक्ष की पुत्री सती रूप में होगा जन्मिक आओ त्रेता युग के आरंभ तक तुम ये कर पाओगी एक बड़ा योग वर फिर तुम देवी पाओगी इतना कहकर अंकर धान भोले हो जाते हैं पाओबन कथा सुनाते हैं माता सति संगसु संभू जब प्याहर चाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो नातो के ना इरजे हो भूले ना तुम हो नातो के ना इरजे हो भूले ना ब्रह्मा के उस कर्म का फिर भूले को आया त्यार प्रम्ह लोक में जा करके फिर उनका किया अपमान कहने लग क्या प्रम्हाजी तुम्हे लाज नहीं आई खुद की ही पुत्री पर का मुक नजरे दोडाई फिर अपमान का बदला प्रम्हाजी ने लेना चाहा काम देव को बुला पास उनको ये समझाया भोले जी की देह में जाकर करो काम संचाय भुला नहीं पाया मैं भोले का किया दुर्व्योहा लेके रति को काम देव कैलास पे आते हैं आवन कथा सुनाते हैं माता सति संग स्यू संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तीजे हो बोले ना तुम हो ना दो के ना तीजे हो बोले ना बोले पे पर काम देव का ना कुछ असर हुआ आकर ब्रह्मा जी से वो तो मांगने लगे छमा ब्रह्मा जी कुछ सोच के हैं विष्णू के पास आए विष्णू जी ने फिर ब्रह्मा को दिया है पतलाए उचित नहीं है ब्रह्मा जी बोले से छल करना खोगत जो बोले हो गए तो पड़े डंड भरना हम दोनों ही जाकर भोले जी को समझाते हैं हुआ हमारा आप भी क्यों ना प्याह रचाते हैं करके विचार ये वो भोले के पास में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सु संभू जब प्याह रचाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना दिरी जे हो भोले ना तुम हो ना दो के ना दिरी जे हो भोले ना बोले ब्रम्भा विश्नों बोले इतनी विंती हैं पिने अरे धांकनी नहीं किसी को मुक्ती मिलती हैं हम जैसे ही आपको भी अब व्याह रचाना होगा तक्ष प्रजापती की पुत्री को अब अपनाना होगा बड़े घोर तपसे है उन्होंने कन्या ये पाई और नहीं कोई आदिसती सती रूप में है आए बोले जी ने मान लिया प्रम्भा विश्नों का कहां धूम धाम से सती की संग में हुआ भोले का विवा भूत प्रेत भी भोले की बाहरात में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना तीजे हो लेना तुम हो ना तो के ना तीजे हो लेना तीन लोक में सिव विवाह की हो रही है जड़ चात ते वी ते उस अपसीस जुकाएं करें पुस्प वरसा सिव मैं हो गया था भग तो ये सारा ही संसार कूज रही शहनाई शुकी हो रही जैजे का फिर तो घड़ी विदाई की भी आही जाती है पिता तक्ष को छोड सती स्यू को अपनाती है दूला रूप में खूब सजे है भोले भंगारी देख रहा संसारी शू की लीला है नारी सती को लेकर संग फिर वो कैलास पे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब ब्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुके ना तिर जय हो भोले ना तुम हो ना तुके ना तिर जय हो भोले ना साथ सती के एक दिन वो डन तक वन आते हैं राम लखन सीता की खोज में उन्हें दिख जाते हैं दूर से देखा बोले ने तो किया उन्हें प्रणा बोली सती की है बोले ये तो मानो है या साधारन मानों के आगे आप कसी से जुका बोले जी मुझको बत लाए इसमें भेद है क्या बोले ने फिर माता सती को सत्क है वचन सुनाए खुद स्री विष्णू रामो तार मिले के जन्म है आए किसी लिए हम सिरी राम को सिस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिउ संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तिर जे हो बोले ना तुम हो ना दो के ना तिर जे हो बोले ना बोले की बातों का सबी को न विश्वास हुआ लूंगी परिछा मैं इनकी मन में है प्रडे किया सीता मा का रूप बना के राम के पास है आई सिरी राम ने आदर से अपनी गर्दन है जुकाई बोले माता ये क्या आपके मन में आया है छोड़िक भोले को सीता का रूप बनाया है सुनके राम के वजनों को उन्हें लाज बढ़ी आई मागी माफी भोले से बड़ी वो तो पच्चताई भोले सती का फिर सारा संदेह मिटाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिव संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दूके ना तिर जे हो भोले ना फिर पर्याग में सब मुनियों ने महायक्य है किया ब्रम्हा विष्णु भोले और दक्ष लिये यक्य में बुला ब्रम्हा विष्णु और मुनियों ने दक्ष को किया परणा लेकिन भोले जीन दिया ना उनकी और कोई ध्याँ राजा जक्ष को भोले की ना पात पसंद आई लगे सोचने क्यूं कुत्री मैंने इन संग ब्याही महा यक्य लाजा जक्ष ने फिर तो करवाया अभी को भेजा लियों ता ना बोले को बुलवाया बोली सिउसे सती के हम भी यक्यम जाते हैं पामन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिउसंभू जब ब्याहर चाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना पीजे हो बूले ना तुम हो ना दो के ना पीजे हो बूले ना कहने लगे बोले मेहमान जो होते बिना बुलाएं होता ना सम्मान कहीं ये तुम्हें रहे समझाएं लेकिन सतीन मानी ना बोले की बात कहीं पिता की अक्यमें वो तुम बिना बुलाएं पहुच गएं राजा दक्ष सादर कर रहे थे सबका ही सम्माएं भोले के लिए ना रखा था लेकिन कोई अस्था बोली पिता को आपन ये तो अच्छा नहीं किया भोले का अपमान सती से गया था नहीं साहा कटू वचन फिर राजा दक्ष कुछ उन्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मात सती संग स्यू संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना धूके ना तेजे हो भोले ना तुम हो ना धूके ना तेजे हो भोले ना होनी तो बलवान है लेकिन होकर ही रहती अपने प्राणों की माता सती ने दे दिया होती देखा जो छब देवों ने करने लग द्राही मा ना जाने अब क्या होगा इस स्रिष्टी का अंजा सुगन दोडे दोडे फिर भोले के पास आए हवन कुंड में कूदी माता रहे बतलाए खुल गया तीसरा नेत्र भोले क्रोध में है आए जलती हुई सती को फिर हाथों में लिया उठाए लेकिन जलती हुई सती तांदों दिखलाते हैं पामन कथा सुनाते हैं माता सती संग्चू संभू जब ब्याहर चाते हैं तुम हो ना तू के ना तीरी जे हो ने ना तुम हो ना तू के ना तीरी जे हो ने ना स्यूके टांडों से कापे हैं भकतों तीनों लों गम्हा बोले विश्णू से इसे आप ही सकते रो माता सती चलती हुई जब तक है भोले के हाँ क्रोध की ज्वाला भोले की मुस्किल होनी है साँ विश्णू जी ने सोच समझ कर एता खेल रचाया दिया सुदर्सन छोड सती को टुकडों में विखराया इक्यावन जगहों पे माता सती के अंग विखरे शक्ती पीठ के नाम से जाने जाते हैं तब से लेकिन भोले सांत नहीं फिर भी हो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना इरिजे हो लेना वीर भत्रे और काली का बोले ने किया निर्मा बोले जांकर करो तूर जो दक्षि किया अभिमा यग्य करो विध्वन से काट के सीस भी तुम लाओ स्यूनिन्दा जिसने भी सुनी है उसको सबक सिखाओ वीर भत्रे और काली ने किया फिर मैं साही का किया यक्य विध्वन से और फिर दक्षि का काम तमा सभी देव ताए कत्रित होश्यू की सरण में आए हुआ गोर अपराद छमा इस भोलिक की जाए करो तक्ष को माफ आप भोले कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुकी ना तीजे हो लेना तुम हो ना तुकी ना तीजे हो लेना आकिर बोलेने देवों की विंतीली है मार सब देवों को माफ किया और दक्ष को जीवन दा राजा दक्ष ने फिर भोले कोशी से जुकाया है एहंकार मेरा आप के आगे टिक नहीं पाया है फिर तो राजा दक्ष कभी मोयक के संपूर हुआ सिवों विवाह का ये किस्सा भी अब तो पूड हुआ डीयस पाल ने गाया सब्धा वक्ती भाओं से फोजी सुरेश ने लिखना सुरू किया न महुश्वाए से मेरी क्या ओकात आप मेरी कलम चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना इजे हो लेना